शमशेर बहादुर सिंह की कविता उषा में सूर्योदय के ठीक पहले के पल पल परिवर्तित प्रकृति के दृश्यों की रचना है। इस रचना में प्रातःकाल का वर्णन किया गया है। अगर कोई अभ्यर्थी चैनल पर पहली बार शिक्षण कार्य कर रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर ले, घंटे के निशान को दबाए ताकि आने वाले वीडियो की सूचना उसे तुरंत प्राप्त हो सके। तो शुरू करते हैं इस कविता को, जिसमें प्रातःकालीन सूर्योदय का वर्णन है और उसके लेखक तो शमशेर बहादुर सिंह हैं और कविता का नाम है उषा। अब जो पंक्तियां हमारे सामने प्रस्तुत हो रही हैं वो इस प्रकार से हैं कि प्रातः नभ था, प्रातः काल का जो आसमान था बहुत ही नीला शंख जैसे, जिस तरह से नीला शंख होता है उस तरह से आसमान का नज़ारा है वो नजर आ रहा था। भोर का नभ सूर्योदय का आसमान, राख से अभी राख से लीपा हुआ चौका अभी गीला पड़ा है। जिस तरह से राख से जो घर का जो आंगन होता है उसको हम लीप देते हैं, उसी तरह से जो आसमान है वो अभी लीपा हुआ नजर आ रहा है और वो इस तरह से नजर आ रहा है जैसे अभी तक वो गीला पड़ा है, उसमें नमी है वो छाई हुई है। आगे, बहुत काली सील जरा से लाल केसर से, कि जिस तरह से कोई काली शिला हो, बड़ा कोई पत्थर हो, उसी तरह से आसमान और धरती की सतह है वो नजर आ रही है, जरा लाल केसर से जैसे घुल दी हो और उस सतह पर ऐसे लगता हो जैसे लाल केसर लालिमा है उस सतह पर कहीं छाई हुई हो और मिली हुई हो उसमें। स्लेट पर लाल खड़िया चाक मल दी हो किसी ने। सुबह के समय जब तक सूर्य का उदय नहीं हुआ हो उस समय थोड़ी कालीमा छाई हुई होती है, तो ये जो स्लेट की उपमा दी गई है वो आसमान की सतह को और धरती की सतह को दी गई है। साथ में लाल खड़िया चाक के माध्यम से सूर्य की उगती हुई जो किरणें हैं वो इस स्लेट पर गिर रही हैं, तो उसका रूप है वो परिवर्तित हो रहा है। मल दी हो किसी ने और ऐसे लग रहा है कि इसी आसमान पर और धरती की सतह पर किसी ने मल दी हो। फिर है नील जल में, आगे लग रहा है कि नील जल में या किसी गोर झिलमिल देह जैसे हिल रही हो, कि जिस तरह से नीले जल में किसी गोरी का जो बदन है वो हिलता हुआ नजर आता है, उसी तरह से आसमान के जो जितने भी जो परिवर्तित रूप हैं वो हिलते हुए नजर आ रहे हैं। और और अब और जादू टूटता है इस उत्साह का अब, और धीरे धीरे जादू टूटता है, आकर्षण है वो टूट रहा है उत्साह का। इस समय सूर्य का उदय हो रहा है और सूर्य उदय हो रहा है। जैसे जैसे सूर्य का उदय हो रहा है, धरती के जो रूप हैं वो अलग अलग प्रकार से परिवर्तित होते हुए नजर आ रहे हैं। जितने भी जो दृश्य हैं उन पर सूर्य की किरणें पड़ रही हैं तो वो अपना आकर्षण अलग अलग रूपों में हमारे समक्ष प्रस्तुत कर रहे हैं। तो इस तरह से ये आपकी एक छोटी सी कविता थी। इस कविता से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं वो अगले वीडियो में हम प्रस्तुत करेंगे और मिलते हैं एक बहुत ही जल्द इसी अध्याय से जुड़े हुए वीडियो को लेकर, जिसमें बहुत सारे प्रश्न होंगे, साथ ही आपके अभ्यास प्रश्न भी उसमें शामिल होंगे ऑब्जेक्टिव टाइप के रूप में, तो आपको उनके उत्तर देने हैं। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।